So hello guys, my name is Vikas और आज हम सीखने वाले हैं कि हम IGNOU में एडमिशन कैसे ले सकते हैं, वो भी अपने खुद के फ़ोन से। तो चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको क्या करना है, इस होम पेज पे IGNOU की जो रजिस्ट्रेशन वाला होम पेज है उस पर आ जाना है। इसका लिंक मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप डायरेक्ट इस होम पेज पे पहुंच जाओगे। तो ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जब भी आप यहाँ पे पहुंचो तो आपको क्या करना है, राइट साइड में जो थ्री डॉट आपको दिख रहे हैं तो इसे हमें फ़ोन वाली साइड को कर देना है डेस्कटॉप साइड में कन्वर्ट। तो ये हमने कर दिया। तो अब सिंपली हमें क्या करना है, click here to new registration. चाहे कोई सा भी आप कोर्स कर रहे हो बैचलर डिग्री का, चाहे बी कॉम कर रहे हो, चाहे बी ए कर रहे हो, चाहे को, कोई सा भी आप कोर्स कर रहे हो, ठीक है। तो ये हमने क्लिक कर दिया। सो, उसके बाद आपको सिंपली क्या कर देना है, स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करना है। उसमें आपको क्या करना होगा, name and other detail enter by the applicant need to be same as in education document. जो भी आपके एजुकेशन डॉक्यूमेंट, जैसे टेंथ का सर्टिफिकेट होगा, plus one two sorry plus two का सर्टिफिकेट होगा, उसमें जो भी आपका नाम है वही नाम आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। तो चलिए आइए यहाँ पे सबसे पहले एप्लीकेंट का नाम भरते हैं। तो ये उसके बाद हमें यहाँ पे डिटेल भर देनी है, जैसे कि मैंने भर दी है। यूज़र नेम आप कुछ भी रख सकते हो, ये लॉगिन के लिए आपको यूज़ होगा। एंड उसके बाद एप्लीकेंट का फुल नेम लिखना है जो कि एजुकेशनल डॉक्यूमेंट में होगा, ठीक है। एप्लीकेंट की ईमेल आईडी भी आपको डाल देनी है। फिर दोबारा से कंफर्मेशन करने के लिए एप्लीकेंट की ईमेल आईडी दोबारा से एक बार डाल देनी है। फिर पासवर्ड डालना है जो कि मिनिमम उसमें कितने करेक्टर्स होने चाहिए, छः करेक्टर्स होने चाहिए, ठीक है। मैक्सिमम आप कुछ भी रख सकते हो। तो उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है एप्लीकेंट का, जिसका भी आप रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो। और उसके बाद क्या करना है, आपको कैप्चा डाल देना है सिंपली। उसके बाद रजिस्टर पर क्लिक कर देना है। अब आपका रजिस्ट्रेशन क्या हो चुका है, सक्सेसफुल सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। तो account is created successfully, please log in and apply in program. अब आपको सिंपली क्या करना है, अब आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है एंड then आपको क्या करना है, यहाँ पे यूज़र नेम डाल देना जो आपने उस टाइम पे डाला था, और यहाँ पे पासवर्ड डाल देना एंड then captcha fill कर देना है, ठीक है। सो लॉगिन करने के बाद आप सिंपली ये वाली स्लाइड पर पहुंच जाओगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, इंपॉर्टेंट जो थोड़ी सी हमारी क्या इंस्ट्रक्शंस है, इसको आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा है, जो आपकी फ़ोटोग्राफ्स है, सॉरी फोटोग्राफ है, वो कितनी होनी चाहिए, less than hundred K B. Hundred K B से ऊपर होगी तो आप उसको अपलोड नहीं कर पाओगे। उसी तरह सिग्नेचर का है, then उसी तरह मतलब जितने भी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है इसको आपको पढ़ना है and simply check box mark, check box पर टिक करना है। ये मैंने चेक बॉक्स मार्क कर दिया और सिंपली सबमिट कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आप ये वाले स्लाइड पे पहुंच जाओगे। इसमें आपको क्या करना है, Full name as applicant as per education document, यहाँ पे शुभम जैसे भी जो भी आपका नाम होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आपको मदर का नाम डालना है। उसके बाद गार्डियन रिलेशन बता रहा है तो आपको या फादर का डालना है या मदर का डालना है या हस्बैंड है तो हस्बैंड का डाल देना, ठीक है। तो मैंने जैसा कि फादर डाल दिया है। उसके बाद गार्डियन का नेम, जो आपने रिलेशन डाला होगा ना गार्डियन का, फादर डाला होगा, मदर डाला, अगर फादर डाला है तो फादर का नेम डाल देना गार्डियन में, अगर मदर डाला है तो मदर का नेम डाल देना गार्डियन, अगर हस्बैंड डाला है तो आपको हस्बैंड का नेम डाल देना है गार्डियन में, ठीक है। उसके बाद आपको सिंपल एप्लीकेंट की डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। उसके बाद कैटेगरी आपको डालनी है, अगर आप अनरिजर्व से बिलोंग करते हो तो अनरिजर्व डालना, एससी से बिलोंग करते हो तो एससी डालना है, एस मतलब किसी भी कैटेगरी से आप यहाँ पे जो लिखी है उससे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको उनमें से एक को चूज़ कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आपको बताना है अपना जेंडर मेल है या फीमेल है या ट्रांसजेंडर है, ठीक है। तो उसके बाद सिटीजनशिप आपको कंट्री नेम बता देना है, तो इंडिया तो इंडिया रहने देना है। एंड देन उसके बाद आपको क्या करना होगा, टेरिटरी या एरिया, जैसे कि अब अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हो या फिर तो अर्बन डाल देना, अगर रूरल से करते हो या मतलब गाँव वाले क्षेत्र से बिलोंग करते हो तो आपको रूरल पे रहने देना है, अगर ट्राइबल से करते हो तो ट्राइबल रहने देना, ठीक है। जैसा कि मैंने रहने दिया, गाँव के क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो हमने रूरल रहने दिया है। तो आगे क्या करना होगा आपको, आपको सिंपली अपना क्या करना है, माइनॉरिटी बतानी है, इसे आपको नो रहने देना है, ठीक है, इसे आपको नो रहने देना है। उसके बाद रिलीजन पूछ रहा है तो अगर आप हिंदू हो तो हिंदू डाल दो, कुछ भी आपका रिलीजन है तो आपको उसको डाल देना है। एंड देन उसके बाद आपको सोशल स्टेटस बताना है, सॉरी उसके बाद आपको मैरिटल स्टेटस बताना है, सिंगल है तो सिंगल बताना है, मैरिड है तो मैरिड बता देना है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, सोशल स्टेटस बता देना है, जिसमें आपको एक्स सर्विसमैन है तो वो बताना है, कश्मीरी मिग्रेंट कश्मीर या इसमें कुछ भी कश्मीरी मिग्रेंट जो भी है इसमें अगर हो तो वो बताना है, अगर नहीं है तो सिंपली नॉट एप्लीकेबल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना होगा, आ, अपना जो आधार कार्ड नंबर है उसको डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ईमेल आईडी तो वैसे भी डायरेक्ट यहाँ पे खुद से ऑटो पॉपुलेटेड आ जाएगी, ठीक है। अगर आपको अल्टरनेट ईमेल भी डालनी है तो वो भी आप डाल सकते हो, ठीक है। मोबाइल नंबर भी ऑटो पॉपुलेट आ जाएगा। फिर अगर आपको अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना है वो भी आप डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको अदर डिटेल में क्या करना है, पर्सन विद डिसेबिलिटी एप्लीकेबल, अगर पर्सन डिसेबिलिटी एप्लीकेबल है तो उसको आपको यस करना है, अगर नहीं है तो उसको नो करना है, ठीक है। उसके बाद आपका एम्प्लॉयमेंट स्टेटस क्या है, अगर आप कहीं जॉब करते हो तो इसको आपको क्या करना है, एम्प्लॉयड कर देना, अगर नहीं करते हो तो इसको अनएम्प्लॉयड में रहने देना है। कुछ भी आप करते हो या IGNOU रेगुलर एम्प्लॉय हो तो इसको आपने क्लिक करना है, बट अगर आप अनएम्प्लॉयड हो तो आपको इसको अनएम्प्लॉयड ही रहने देना है, ठीक है। उसके बाद स्कॉलरशिप की ये सारे क्या है, ऑप्शनल है, इसमें देखिए स्टार नहीं लगा है तो आपको इसको नहीं करना है, जिसमें भी स्टार लगा है वो आपको मैंडेटरी, वो आपको फाइल करना है, भरना ही भरना है, ठीक है। तो मैंने अब जैसे भर दिया है, अब हमें सिंपली क्या करना है, बाकी सारे क्या है ये ऑप्शनल, इसे आपको छोड़ भी सकते हो। तो अब सबमिट पे क्लिक कर देना है।
तो ये हमने सबमिट पे क्लिक कर दिया। तो ये हमारे पास जो अगली स्लाइड है वो भी ओपन हो चुकी है। तो अब हमें सिंपली क्या करना होगा, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। बट नेक्स्ट पे क्लिक करने से पहले आपको क्या करना होगा, ये जो सारी डिटेल इसे एक बार चेक कर लीजिएगा कि ये सही है या नहीं है। तो चलिए सही है तो नेक्स्ट करना, अगर सही नहीं है तो आप इसे एडिट भी कर सकते हो, ठीक है। हमारी सही है तो हम इसे नेक्स्ट कर देते हैं। तो ये हमने नेक्स्ट कर दिया। अब आपको यहाँ पे प्रोग्राम टाइप डाल देना है। आपको बैचलर डिग्री चाहिए, सर्टिफिकेट चाहिए, डिप्लोमा चाहिए, मास्टर चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा। तो जिसका, जिस एप्लीकेंट का मैं फॉर्म भर रहा हूँ तो उन्हें चाहिए बैचलर डिग्री। तो यहाँ पे मैंने बैचलर पे क्लिक कर दिया और अब यहाँ पे मोड ऑफ स्टडी आपको यहाँ पे रहने देना है, तो इसको ODL पे ही क्लिक करना है क्योंकि इसमें एक ही है तो इसे आप ODL ही रहने दीजिए, ठीक है। तो उसके बाद आपको क्या करना है, सिलेक्ट प्रोग्राम कर देना है। तो चलिए आइए प्रोग्राम को सिलेक्ट करते हैं, जो भी आपको करना है। अगर आप आर्ट्स करना है, इकोनॉमिक्स में करना चाहते हो, ऑनर्स इकोनॉमिक्स ऑनर्स में करना चाहते हो तो बैचलर ऑफ आर्ट्स कर लीजिए, bachelor of arts honours English में करना चाहते हो तो इंग्लिश में करिए। कुछ भी अगर आपको करना है तो जैसे कि अब मेरा जो एप्लीकेंट है उसको सिंपली क्या करना है, बैचलर ऑफ कॉमर्स करना है। तो ठीक है, मैंने इसे क्लिक कर दिया। तो ठीक है, सो वो है हमारा ग्यारह ज़ीरो तीन। तो ठीक है, मैंने अपना डाल दिया। आप अपना कोड डाल सकते हो, ठीक है, जिस भी कॉलेज में आपको जो भी जो भी आपने कॉलेज सेलेक्ट किया उसका स्टडी कोड क्या है, तो ये हमारा है ग्यारह ज़ीरो तीन। तो ये हमने डाल दिया। और उसके बाद हमें क्या करना होगा, मीडियम सेलेक्ट करना है। आप हिंदी मीडियम में पेपर देना चाहते हो या स्टडी करना चाहते हो या इंग्लिश मीडियम में पेपर देना चाहते हो या स्टडी करना चाहते हो, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ इंग्लिश मीडियम, ठीक है। तो इसी मीडियम में आपको बुक्स प्रोवाइड की जाएगी IGNOU की तरफ से, ठीक है। So you are you already student of IGNOU for other program, अगर आप और भी प्रोग्राम या कुछ भी और भी डिप्लोमा या कोई भी डिग्री और भी कुछ भी कर रहे हो IGNOU से तो आपको इसको यस करना है। बट अगर नहीं कर रहे हो, first time register as a student IGNOU पे जा रहे हो तो आपको इसे नो रहने देना, ठीक है। तो सिंपली इसे सबमिट पे क्लिक कर देना उसके बाद। तो ये हमने सिंपली सबमिट पे क्लिक कर दिया और इस तरह की हमारे पास स्लाइड ओपन हो रही है। आपको इसको एक बार चेक करना है एंड अगर ये सही है तो उसके बाद आपको उस नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अगर सही नहीं है तो इसको एडिट पे आप कर सकते हो, ठीक है। यह जैसा कि सही है तो अब हम इसे क्या करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो ये मैंने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब आपको क्या करना होगा, रिलेवेंट क्वालिफिकेशन डाल देनी है, जैसे कि प्लस वन टू, ठीक है, जैसे हमने डाल दिया, सॉरी प्लस टू हमने यहाँ डाल दिया, प्लस टू और इक्विवेलेंट, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिलेक्ट मेन सब्जेक्ट, जो भी आपके मेन सब्जेक्ट हो, जैसे कि हमने क्या किया था, आ, हमने चुना है बैचलर डिग्री कौन सी, बैचलर ऑफ कॉमर्स। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे कॉमर्स लिख लिया एंड देन इंग्लिश भी लिख लिया, तो ठीक है। अब उसके बाद अगर आप बैचलर ऑफ आर्ट्स कर रहे हो तो आपको आर्ट्स सेलेक्ट करना है, या कुछ भी मतलब आप कौन सी डिग्री के हिसाब से आपके जो सब्जेक्ट सही बैठते हैं वो आपको उसे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैंने ये वाले सब्जेक्ट क्लिक कर दिए। उसके बाद आपको अपनी प्लस टू की ईयर ऑफ पासिंग डाल देना है। उसके बाद आपको मतलब प्लस टू आपने कब पास की थी, तो 2015 में की थी, तो मैंने यहाँ 2015 डाल दिया। डिवीज़न डाल देनी आपकी, फर्स्ट आई, सेकंड आई, थर्ड आई, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न डाल दिया, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है वो डाल देना है एंड बोर्ड का कोड डाल देना है, जिस भी बोर्ड से आप आ, आ, पास हुए हो। जैसा कि हमारा कौन सा बोर्ड है, सी बी एस ई वाला बोर्ड। अगर आपका कोई भी बोर्ड हो, ठीक है, तो आप उस बोर्ड को यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका रोल नंबर क्या है बोर्ड में, वो आपको यहाँ पर डाल देना प्लस टू का। उसके बाद अगर N A D use user name ये इफ़ एप्लीकेबल, तो उसको डाल देना है, बट वैसा नहीं होगा तो इसे आपने रहने ही देना क्योंकि ये ऑप्शनल में है, ठीक है। तो सिंपली उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये हमने सबमिट पे क्लिक कर दिया। अगर आप ये वाली डिटेल आपको सही लगती है तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना, अगर नहीं लगती सही तो आप इसे एडिट भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमने नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना होगा, सो, उसके बाद आपको क्या करना है, स्टडी मटेरियल टाइप सिलेक्शन कर लेना है, ठीक है। तो स्टडी मटेरियल अगर तो आपको मटेरियल इन डिजिटल फॉर्म में चाहिए तो आप इसे फर्स्ट वाले को क्लिक कर सकते हो और विद फिफ्टीन परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। बट अगर आपको study material receiving study material in a printed form में चाहिए तो आप इसको सेकंड वाले को क्लिक कर सकते सकते हो। वैसे मैं सजेशन करूँगा या एडवाइस करूँगा, आपको क्या करना है, जो नेक्स्ट वाला है, सेकंड वाला है, इसे ही क्लिक करना है, ठीक है। तो ये बेटर रहता है। तो मैंने ये क्लिक कर दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना होगा, तो इसमें क्या होगा कि आपकी जो स्टडी मटेरियल है वो वाया पोस्ट आपके घर तक पहुँच दिया पहुँचा दिया जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना होगा, देखिए चार सब्जेक्ट दिए हैं, ये तो कंपलसरी है, तो ये तो मतलब होने ही होने, ठीक है। उसके बाद आपको क्या है, कंपलसरी ऑप्शन, उसके बाद आपको सो उसके बाद आपको क्या करना होगा, जो सातवां और आठवां सब्जेक्ट है उसको सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि ये आपसे मतलब दो सब्जेक्ट है, आप इन दोनों में से कुछ भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है। ये आपके हिसाब से आप इसे चूज़ कर सकते हो। बाकी जो कंपलसरी है वो तो कंपलसरी ही रहने वाले हैं। तो अब ये जैसे कि दो सब्जेक्ट है, तो मैं इसमें से एक सब, एक सब्जेक्ट चूज़ कर लेता हूँ जो कि है इंग्लिश एट द वर्क. तो ये मैंने सब्जेक्ट चूज़ कर लिया। एंड नेक्स्ट हमारा आठवां जो है वो मैं चूज़ कर लेता हूँ, हिंदी भाषा और संप्रेषण, इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल। तो मैं ये वाला फर्स्ट वाला चूज़ कर सकता हूँ, इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल, ये मैंने चूज़ कर दिया। अब उसके बाद सिंपली मुझे सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये मैंने गाइस सबमिट पे क्लिक कर दिया है। अब थोड़ा सा वेट करना होगा आपको और आप नेक्स्ट स्लाइड पर पहुँच जाओगे।
सो गाइज उसके बाद आप यहाँ पे पहुँच जाओगे तो ये course detail for B com G है, या आपका जो भी आपने सेलेक्ट किया होगा उसकी कोर्स डिटेल यहाँ पे आपको आ जाएगी। तो जैसा कि मेरे पास कोर्स डिटेल आ गई है, अब मुझे सिंपली क्या करना है, अगर तो ये सही मुझे लग रहा है तो मुझे इसे नेक्स्ट करना है, बट अगर आपको ये सही नहीं लगता तो आप इसे एडिट भी कर सकते हो। तो हमें ये सही लग रहा है तो आपको इसे क्या करना है, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो गाइज मैंने ये नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब आपको सिंपली यहाँ पे एड्रेस डाल देना है। तो ये मैंने एड्रेस डाल लिया है। तो सिंपली आपको क्या करना है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो ये मैंने क्लिक कर दिया। तो एक बार आपको एड्रेस चेक कर लेना, यही है। अगर यही है तो आप इसे नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। तो गाइस ये मैंने <coughs> नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब देखिए फ़ोटो डालना है आपको, सिग्नेचर डालना है एंड मार्कशीट ऑफ सर्टिफिकेट और सर्टिफिकेट डाल देना है एंड प्लस टू की मार्कशीट डालनी है एंड अदर्स में जो भी आपके पास होगा उसे डाल देना है, ठीक है। तो ये मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे डाल दिए हैं, मैंने फ़ोटो डाल दी, सिग्नेचर डाल दिया एंड मैट्रिकुलेशन एंड प्लस टू की मार्कशीट यहाँ पे डाल दी है। तो अब अगर आपके पास कोई अदर वो और भी डिप्लोमास वगैरह है तो वो अभी आप यहाँ पे डाल सकते हो। तो अगर एक प्रॉब्लम और आती है, अगर आप इन फ़ोटोज़ या सिग्नेचर या डॉक्यूमेंट्स को जितनी इनकी के बी की रिक्वायर्ड है, जैसे कि फ़ोटो है हंड्रेड के बी, सिग्नेचर है hundred K B and then last second हमारे कौन कौन से हैं, दो हमारे मैट्रिकुलेशन एंड प्लस टू है हमारे दो सौ दो सौ के बी। अगर आपको आप इनका साइज इतनी के बी से के बी में नहीं कर पा रहे हो तो इसकी वीडियो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाली है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हो कि हम फ़ोटो और सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट्स को कैसे स्मॉल साइज़ में कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो चलिए अब हम सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो उसके बाद आपके पास लास्ट में ये वाली स्लाइड ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पर पर्सनल डिटेल चेक कर सकते हो, अदर डिटेल चेक कर सकते हो, जो भी कुछ अभी तक आपने भरा है वो आप उसे सिंपली यहाँ पे चेक कर सकते हो। अगर वो सब कुछ आपको यहाँ पे सही से दिख रहा है या मतलब सही है बिल्कुल, उसमें एरर बिल्कुल भी नहीं है, आप सिंपली इसे क्या कर देंगे, पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। जो कि जो मेरा वाला ये वाला कोर्स है बी कॉम जी, इसकी टोटल अमाउंट कितनी है, तीन हज़ार सात सौ रुपये, ठीक है। प्रोसेसिंग फ़ी कितनी है, दो सौ रुपये and admission fee for programme कितनी है, पैंतीस सौ रुपये। तो टोटल कितना बन गया, सैंतीस सौ रुपये। अब मुझे एग्री करना है and then accept and proceed for payment के लिए क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब देखिए अब यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, एक आपको नोटिफिकेशन दे रखी है, इसे आपको पढ़ लेना है, ठीक है। तो after submission no changes are allowed, एक बार आपने इसे ओके कर दिया तो इसमें आप कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते। Please check all the section and use modify button if you need to change any information. अगर आप चाहते हो कि अभी मुझे कोई इन्फॉर्मेशन गलत दिखाई दे रही है और मुझे उसको सही करना है तो आप उसे अभी तो सही कर सकते हो, but after submission no changes are allowed, ठीक है। तो button to submit otherwise click, click on okay button to submit otherwise click cancel. अगर आप चाहते हो कि मुझे इसमें कोई भी मतलब अभी क्या करना है, चेंजेस करना है, तो आप इसे कैंसिल कर दो। अगर आप चाहते हो कि मुझे पेमेंट कर देनी है क्योंकि ये जो भी सारी डिटेल है वो बिल्कुल सही है, तो आप इसे ओके पे क्लिक कर सकते हो।
तो गाइस मैंने ये ओके पे क्लिक कर दिया। अब क्या करना है हमें, go to payment gateway, go to payment gateway. अब हमें पेमेंट गेटवे पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो आप इसे रिफ्रेश नहीं करना है जब तक ये ऑटोमेटिक खुद से ना हो जाए, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो, अगर आपको कार्ड से करना है कार्ड से कर सकते हो, नेट बैंकिंग से करना है नेट बैंकिंग से कर सकते हो, गूगल पे से करना है गूगल पे से भी कर सकते हो, यूपीआई से करना है यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हो। तो अब जैसे कि मैंने पेमेंट कर दी है तो देख सकते हैं आप यहाँ पे स्टेटस सक्सेस हो चुका है, ठीक है। तो आपको पेमेंट करना तो आता ही है। मैंने पेमेंट कहाँ से की, डेबिट कार्ड से। तो आप किसी भी मोड से पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद अब आपको क्या करना है, अपना एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे माई एप्लीकेशन दिख रहा होगा आपको लेफ्ट साइड में, इसे क्लिक कर देना है, ठीक है। ये मैंने क्लिक कर दिया। अब आपको प्रिंट पेमेंट नॉलेजमेंट करनी है, एक्नॉलेजमेंट, इसको आप यहाँ से क्लिक कर लेना। तो आप इसे डायरेक्ट क्या कर सकते हो, स्क्रीनशॉट इसका खींच सकते हो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट खींच लेना एंड then उसके बाद आपको क्या करना होगा, अगर आप चाहते हो कि आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म भी प्रिंट आउट निकालना है तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है एंड उसके बाद आपको क्या करना है, माई एप्लीकेशन फॉर्म पे दोबारा चला जाना है एंड प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो ये आपने प्रिंट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर दिया। अब आप इसे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये डाउनलोड हो गया। ये देखिए, अब आप इसे प्रिंट भी कर सकते हो या आप चाहते हो तो आप इसे स्क्रीनशॉट भी खींच सकते हो, ठीक है। तो ये हमारा IGNOU में जो एडमिशन का प्रोसेस है ये हो गया कंप्लीट।